तो भाई महीने की शुरुआत में ही जान लेते हैं पिछले महीने यानी June 24 में इंडिया की 10 सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ियां यानी कि टॉप 10 सेलिंग कार्स के बारे में। तो टेंथ पोजीशन पर टाटा की नेक्सॉन ने बारह हज़ार छियासठ यानी कि twelve thousand sixty six unit के साथ जगह बनाई है, जो कि मई में इलेवेंथ नंबर पर थी। नाइन्थ पोजीशन पर है महिंद्रा की स्कॉर्पियो, जिसकी बारह हज़ार तीन सौ सात, twelve thousand three hundred and seven unit sale हुई और मई में ये एट्थ पोजीशन पर थी। स्कॉर्पियो की जो सेल है वो एक नंबर डाउनफॉल हुआ है इस महीने। दो नंबर नीचे फिसलने के बाद एट्थ पोजीशन पर मारुति की ब्रेजा रही है, जिसकी तेरह हज़ार एक सौ बहत्तर, thirteen hundred one seventy two unit sale हुई हैं। वहीं मई में ये सिक्स पोजीशन पर थी। नंबर सात पर आती है इस लिस्ट की इकलौती सेडान, जो कि है मारुति सुजुकी डिज़ायर, जिसकी जून में तेरह हज़ार चार सौ इक्कीस unit, thirteen thousand four hundred and twenty one unit sale हुई हैं। वहीं मई में ये थर्ड नंबर पर थी। सिक्स पोजीशन पर है मारुति वैगनार, जिसकी तेरह हज़ार सात सौ नब्बे यानी कि thirteen thousand seven hundred and ninety unit sale हुई हैं। जून के महीने में इसका भी डाउनफॉल हुआ है। मई में ये फिफ्थ नंबर की पोजीशन पर थी। फिफ्थ नंबर पर मारुति की प्रीमियम हैचबैक बलेनो है, जिसकी जून के महीने में चौदह हज़ार आठ सौ पचानवे यूनिट यानी कि fourteen thousand eight hundred and ninety five unit sale हुई हैं। बलेनो का परफॉर्मेंस लिस्ट में सबसे बेहतर रहा है, क्योंकि मई के महीने में बलेनो की जो पोजीशन थी वो नाइन्थ पर थी और जिसको इम्प्रूव कर कर जून में ये फिफ्थ पोजीशन पर रही है। फोर्थ नंबर पर पंद्रह हज़ार नौ सौ दो यूनिट यानी कि fifteen thousand nine hundred and two units के साथ Ertiga ने जगह बनाई है और जून के महीने में Ertiga की भी डिमांड काफ़ी अच्छी रही है, क्योंकि मई के महीने में ये सेवेंथ पोजीशन पर थी और जून में इसने फोर्थ पोजीशन हासिल की है। अब बात कर लेते हैं तीसरे नंबर की, तो थर्ड नंबर पर है Hyundai की क्रेटा, जिसकी जून के महीने में सोलह हज़ार दो सौ तिरानवे यूनिट यानी कि sixteen thousand two hundred and ninety three unit sale हुई हैं और मई के महीने में ये फोर्थ नंबर पर थी, तो इसकी सेल में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुए हैं पहले के मुकाबले। अब बात कर लेते हैं सेकंड नंबर की, तो सेकंड नंबर पर है मारुति सुजुकी Swift, जिसकी जून के महीने में सोलह हज़ार चार सौ बाईस यूनिट यानी कि sixteen thousand four hundred and twenty two unit sale हुई हैं। पहले के मुकाबले इसने जो जगह बनाई थी उसको एक नंबर फिसल गई है। आपको बता दूं कि पिछले महीने यानी कि मई में जो Swift थी वो फर्स्ट पोजीशन पर थी। अब बारी आती है फर्स्ट पोजीशन की, तो अट्ठारह हज़ार दो सौ अड़तीस यूनिट यानी eighteen thousand two hundred and eighty three units के साथ Tata Punch ने नंबर वन होने का टैग वापस से पा लिया है, क्योंकि मई के महीने में जो Tata Punch थी वो फिसल कर सेकंड नंबर पर आ गई थी। तो पंच काफ़ी टाइम से जो है वो टॉप टेन की लिस्ट में नंबर एक और दो पर रह रही है। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।